दोस्तो आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे गर्मियों के दिन में कैसे आप लोग पत्ता गोवी की खेती करके लाख रुपिया कमा सकते हैं क्यूंकि इस टाइम पे बाजार में बहुत ही ज़्यादा हाई रेट में पत्ता गोवी बेचते हैं और इसलिए इस टाइम पे अगर आप लोग पत्ता गोवी की खेती करते हैं तो काफी ज़्यादा मुनापव मिलता है तो दोस्तो इस समय पे गोवी की खेती करने के लिए सबसे में जो चीज होता है वो होता है वेराइटी क्यूंकि variety अगर अप लोग इस समय साईस मतलब select नहीं करते हैं तो नुक्सान देखनी के लिए मिलता है क्यूंकि इस समय बहुत ही ज़्यादा धूब देखनी को मिलता है और इस कारण से पत्ता गोवी का जो पत्ता होता है वो सह नहीं पाता है और पूरा जल जाता है तो इसलिए भराइटी काफी अच्छा माइने रखता है तो हमारे इदर जो भराइटी चलता है पिरामिट सीट कमपनी का एसी ग्रिन नाम पे जो की ये काफी अच्छा भराइटी है गर्मियों में सवनसिल के लिए तो इसको आप लोग नरसारी के लिए जनुवारी 15 से लेकर के फेबरारी 15 तक आसानी से डाल सकते हैं और इसका ट्रांस्प्लांटी आप लोग मार्च मेने में कर देना चाहिए मतलब जैसे नरशरी करने के लिए 25 दिन तो ट्रांस्प्लांट हो जाता है तो मार्च में आप लोग आसानी से इसको ट्रांस्प्लांट कर सकते हैं और गोवी का खेती करने के लिए अच्छे जलनिकास बाली कालो दोमेट मिट्टि ghost लोड मिट्टी सबसे बेश्ट माना जाता है। इससे आप लूग का कोवी का साइज होता यो बहुत ज्यादा मिलता है। और मिट्टी का pH की अगर बात किया जाए तो शाड़े-पांस से शाड़े-श की फिसरिंस सबसे बेश्ट माना जाता है। और यह जो पिरामिड सीट का AC गिरिन गोबी है जैसे कि यहां पर आप लोग देख सकते हैं यह है पिरामिड सीट का AC गिरिन पत्ता गोबी और इसका साईज लग एक केजी से लेकर के डेड़ केजी तक आसानी से हो जाएगा और इसका harvesting जैसे अप लोग transplant करने के 80-90 दिन के बाद आसानी से कर सकते है बाजार में इसका 10 ग्राम का package मिल जाता है जिसका कीमत लगबग 180-200 रुपे के आसपास हो जाता है rate की उपर ज़्यादा ना द्यान देखिए कि rate market की इसाब से अलग-अलग हो सकता है और गर्मियों के दिन में और एक चीज सबसे बाड़ी जो समझ से आता है वो होता है इल्लीओ का प्रोकॉप इल्लीओ का control अगर नहीं करते हैं तो काफी ज़्यादा नुक्सान देखने के लिए मिलता है तो गर्मियों में सबसे ज़्यादा नुक्सान तो करता है इल्ली, इल्लीों को कॉंट्रोल करने के लिए आप लोगो को प्रिवेंटिव रूप में इस्प्रे करना चाहिए प्रिवेंटिव यानि अगर आप लोग गोवी की खेतिक कर रहे हैं गर्मियों में और इसमें आप लोग का इल्लीों का प्रोकॉप नहीं हुआ है फिर भी आप लोग को पहले ही इस्प्रे कर देना चाहिए इसको बोलते हैं प्रिवेंटिव तो प्रिवेंटिव इस्प्रे म अगर बढ़ चुका है पत्ता गोवी में तो आप लोग बायार का भाईगों को भी इस्प्रे कर सकते हैं जो कि आप लोग दो समयल प्रति 15 लिटर पानी में मिला करके इस्प्रे करने से काफी लंबे समय तक कॉंट्रोल करके रखता है इल्लियों को और उसके अलबा बहुत सरे फंगस का भी इटक देखने को मिलता है क्योंकि ज़्यादा दूप जब लगता है तो पत्ता गोवी का जो पत्ता होता है वो जलने लगता है फंगस की बज़े से तो उसके लिए अप लोग को रोको का कॉंबिनेशन ले सकते हैं काफी अच्छा रेजाल देखने के लिए मिल जाएगा तो इस तरीके से अगर अप लोग गर्मियों के दिन में पत्ता गोवी की खेती करने जा रहे हैं तो काफी ज़्यादा हाई रेट में बेच सकते हैं औ और हमारी इस चैनल पर नए आये तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकेन को जुरूर प्रेस कर लिजीगा क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसा ही वीडियो डालते रहते हैं